नमस्कार दोस्तों, etechnicaljigyasa में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये जो स्क्रीन पे आपको जो नज़र आ रही है थीम, ये बिल्कुल डेस्कटॉप की थीम की तरह लगती है जो कि आप Mobile में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आज मैं आपको ये बताता हूँ कि ये आप कैसे अपने Mobile में थीम को इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए मैं आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर लेके चलता हूँ। चलिए दोस्तों, अपने Mobile के अंदर कंप्यूटर जैसा लुक देखने के लिए हम एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं। मैं आपको वो एप्लीकेशन का लिंक दिखाता हूँ। इसमें जो हमारी एप्लीकेशन है वो है computer launcher for window 10। ये आपको प्रेस करना है। इसमें आप देखेंगे ये जो रिलैक्स ऐप है इसको आपको सेलेक्ट करना है और इस ऐप को आप इंस्टॉल करिए अपने Mobile के अंदर। अब देखिए ये ऐप इंस्टॉल हो रही है। ये देखिए दोस्तों, ये एप्लीकेशन हमारे Mobile में लॉन्च हो चुकी है। आप देखिए इसका लुक बिल्कुल विंडो की तरह है, जैसे हमारा डेस्कटॉप पे लुक होता है, आप बिल्कुल सेम उस तरह से आप देखेंगे। ये देखिए, ये इसमें हमारा स्टार्ट बटन है, इसको हम स्टार्ट करेंगे तो जैसे हमारा कंप्यूटर में स्टार्ट होता है सेम उसी तरह से आप इसका व्यू देख सकते हैं। ये देखिए, और इसमें से आपको जो भी एप्लीकेशन स्टार्ट करनी है आप उसको यहाँ से ही स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे हमने ये Instagram स्टार्ट किया, आप यहाँ से इसको Instagram स्टार्ट कर सकते हैं। ये आपको सेम वही लुक मिलेगा जो कंप्यूटर में मिलता है आपको। और इसके अंदर आपको जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है वो आप कर सकते हैं। और जैसे आपको कंप्यूटर में आप देखिए, जैसे आपको नज़र आता है फोल्डर्स, सेम फोल्डर्स ही आपको वैसे ही नज़र में आ रहे हैं सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, जैसे आपको जो सपोज कोई भी शॉर्टकट को यहाँ पे लेके आना है, आप इसको प्रेस करिए। प्रेस करने के बाद ये पिन टू टास्क बार, ये सब आपके सामने मेनू आ जाएगा। और इसको आप अगर आप टास्क बार पे ले जाना चाहते हैं, जहाँ भी ले जाना चाहते हैं, आप यहाँ से इसको सेट कर सकते हैं। जैसे ये लिखा हुआ है पिन टू स्टार्ट मेनू, ये आप स्टार्ट मेनू में करिए, देखिए ये हमारा लोगो स्टार्ट हो गया।
इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। और अगर आपको किसी मेनू मेनू को आपको आ, किसी और जगह पे लेके जाना है, आप जैसे टास्क बार पे जाना चाहते हैं तो प्लेस वन, ये देखिए ये स्टार्ट हो गया। तो इस तरह से आप इसको सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये ऐप बहुत अच्छी है और आप इसको अपने कंप्यूटर में, Mobile में इंस्टॉल करिए और ये आपको बिल्कुल कंप्यूटर का फील देगी। Thank you दोस्तों, thank you very much for your watching, thank you.